Hello my friends, welcome back to our channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का बहुत ही intersting video. आप video एंड तक जरूर देखना, बहुत अच्छे अच्छे आइडियाज़ आपके साथ शेयर करूंगी जो कि आपके घर के लिए डेली के काम के लिए काफ़ी useful होगा, चाहे आपका विंटर हो या समर हो, उसी में बहुत सारे ये सारी चीज़ें आपके लिए हेल्पफुल होगा। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज के video. हम तो घर के लिए बहुत सारे डेकोरेट पीस लेके आते हैं और बहुत अच्छे से उसको डेकोरेट भी करते हैं, लेकिन उसको डेकोरेट के साथ साथ टाइम टू टाइम मेंटेन भी तो करना पड़ता है, है ना। अगर हम अच्छे से मेंटेन नहीं करेंगे तो हमारा महंगे महंगे पीस बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, जो कि देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा। वैसे वही रूटीन मैं भी फॉलो कर रही हूँ कि रोज़ रोज़ क्लीनिंग डस्टिंग बहुत सारे करती हूँ, लेकिन टाइम टू टाइम आपको डीप क्लीनिंग भी करना ज़रूरी है। रोज़ की डस्टिंग से भी बहुत सारे ऐसे होता है कि डस्ट जम जाता है, आपको जो आंखों के नज़र में नहीं आती है। जैसे हो गया मेरा आज मैं मेरी टाइम था आज लिविंग रूम को डीप क्लीनिंग करने का, क्योंकि जैसे होता है ना थोड़ा दिवाली के टाइम की थी डीप क्लीनिंग, उसके बाद से मैं नहीं की थी। और कभी-कभी ऐसा चीज़ होता है कि बहुत ऊपर रह जाता है, आपको नज़र में भी वो नहीं आता है और बहुत सारे क्या होता है डस्ट रह रह के जमा हो जाता है। अब विंटर में तो अभी आपको पता है सारे डस्ट क्या होता है चिपकू होके रह जाते हैं, जो कि अच्छे से निकलते नहीं है। तो मैं क्या करूँ, आज थोड़ा सा अच्छे से क्लीन कर रही हूँ लिविंग रूम की। और एक यहाँ पे क्या है कि जो जैसे आपको दिखाई दे रहा होगा कैमरे के सामने कि एक सीढ़ी पड़ा है, जो कि मेरे पास ये नहीं है और मेरे हस्बैंड नेबर से मांग के लेके आए हैं, तो मैं सोची आज इसका यूज कर लूँ। तो जितने भी ऊपर वाले चीज़ें हैं ना, जहाँ पे मेरे आँखों नहीं पहुँचता है, मतलब मेरा हाथ नहीं पहुँचता है, उसी चीज़ को मैं क्या करूँ आज सारे क्लीन कर रही हूँ। और यहाँ पे देख सकते हो टीवी कैबिनेट को कितने सारे डस्ट भी था, और क्योंकि मेरा हाथ नहीं पहुँचता, जितना मुझे नज़र आ रही थी उतना मैं ही मैं कर रही थी, जो कि स्टूल के ऊपर खड़े होके। तो बहुत तरीके से मैं क्लीन कर दी और डस्टिंग भी कर दी और अच्छे से साफ़ भी कर दी हूँ। और अगर आपका किचन अगर और लिविंग रूम के पास होगा ना, क्योंकि आजकल सारे फ्लैट में ऐसे ही होता है, लिविंग रूम किचन सारे पास पास ही होता है, तो उसमें से क्या होता है कि जितने भी किचन के जो ऑयली वाला स्टिकीनेस होता है ना, आपको अगर टाइम टू टाइम क्लीन नहीं करोगे तो वो सारे क्या होता है आके चिपक जाता है। और जितने भी हमारा डेकोरेटिव पीस होता है या, या कबोर्ड होता है या कैबिनेट होता है, जो भी होता है वो सारे क्या होता है स्टिकी हो जाता है और अच्छे से छूटता नहीं है, और उसको हम घिस घिस के साफ करते हैं और बहुत सारा टाइम भी लग जाता है। क्लीन करते करते मैं आपको यहाँ पे और एक बात शेयर करूँगी, जब भी आप जैसे टीवी वगैरह क्लीन करते हो ना, कभी भी आप इसमें कोई भी स्प्रे वगैरह यूज मत कीजिएगा, क्योंकि ये वाला गलती मैं पहले कर चुकी हूँ, जो कि अभी आ, मतलब इसमें आ, थोड़ा सा क्या होता है स्क्रैचेस आ गया, मतलब देखने में थोड़ा गंदा लग रहा है। तो इसलिए हमेशा कोशिश करना बिना स्प्रे या कुछ भी क्लीनर यूज ना करके आप सिंपल सा कपड़े में ही साफ़ करना। और यहाँ पर जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ डस्टिंग वगैरह करके घर का हालत कैसे हो गया है। और मुझे आज साफ़ करना था ये जो झूमर वाला लाइट, और इसको साफ़ करना ना फ्रेंड्स क्या बताऊँ इतना तामझाम होता है ना। और इसको आप बाहर से किसी को बुलाओ तो काफ़ी महंगे भी ले लेते हैं, और जितने महंगे आप पैसा दे के ये झूमर वाला लाइट साफ साफ़ करोगे, उससे अच्छा कि आप और एक नया वाला लाइट लगा दो।
और सच्ची में इसको साफ़ करना भी काफ़ी मुश्किल भी होता है, लेकिन आपको आज बहुत आसानी से मैं टिप्स शेयर करूँगी जो कि है बिल्कुल सिंपल है और बहुत अच्छे तरीके से ये साफ़ भी हो जाएगा। जैसे मैं बोली मेरे लिविंग रूम के पास किचन है तो यहाँ पे थोड़ा स्टिकी हो जाता है और मैं दिवाली से पहले इसको क्लीन कर दी थी तो इसलिए ज़्यादा गंदा तो नहीं हुआ है, फिर भी जैसे बोलते हैं ना दूर से तो पता नहीं चलता लेकिन पास में थोड़ा सा गंदा हो गया है। और इस चीज़ को साफ़ करने के लिए जैसे आपको दिखा रही हूँ ये है किचन क्लीनर। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे मिस्टर मसल ली हूँ। और इस चीज़ से ही मैं यहाँ पे फैन वगैरह भी साफ़ करूँगी जो कि स्टिकीनेस बहुत अच्छे से साफ़ होता है। देख सकते तो मैं फैन को साफ़ भी कर दी हूँ और बहुत अच्छे से ये क्लीन भी हो गया है। और यहाँ पे आपको फ़र्क भी दिखा रही हूँ, जैसे देख सकते हो नीचे वाला जो बॉल्स होता है ना वो उसको सारे मैं क्या की हूँ अभी वही किचन क्लीन से साफ़ की हूँ और देख सकते हो कितना शाइनिंग आ गया है। और आपको अभी ऊपर वाला सेक्शन भी दिखा रही हूँ, देख सकते हो ये भी सारे बॉल्स है जो कि मैं कुछ भी क्लीन नहीं की हूँ। अभी क्या करना है आपको थोड़ा सा स्प्रे कर देना अच्छी तरीके से। इसके बाद आपको कोई भी कपड़ा लेके थोड़ा सा गीला वाला कपड़ा, मतलब गीला तो नहीं है, जैसे वो सूखा वाला कपड़े को लेके उसी को अच्छी तरीके से हल्के वाले हाथों से रब करना है। जो अगर आपका डस्ट वगैरह हो गया या स्टिकनेस आ गया होगा तो देख सकते हो आपको दोनों बॉल्स में कितना फ़र्क आ गया है। और बहुत आसान तरीके से ये क्लीन हो जाएगा। आपको बस थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है,
थोड़ा सा पेशेंस रख के ना धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से ही करना है, क्योंकि इसमें ना जैसे देख सकते हो बहुत डेलिकेट वाला चीज़ें होता है और इसको साफ़ करना काफ़ी टाइम भी लगता है। तो ये सीढ़ी वाले सीढ़ी के ऊपर मैं बैठ गई हूँ और बहुत आराम से धीरे धीरे करके मैं इसको साफ़ कर रही हूँ। और हाथों में भाई जो पेन हो रहा है ना क्या बताऊँ, क्योंकि ये हाथों को ऊपर उठा उठा के क्लीन करना पड़ता है। और आप थोड़ा सा अगर मतलब प्रेस कर दोगे ना इसमें से चीज़ें भी निकल आती है, तो इसलिए आपको थोड़ा सा केयरफुल ही इसको क्लीन करना होता है। और आपको मैं एक सजेस्ट करूँगी कि आप ऐसे वाला लाइट्स कभी मत लगाएँगे लगाना, क्योंकि ये ना ये तो हमारा बिल्डर प्रोवाइडेड लाइट है तो इसलिए हमने तो नहीं लगाया, लेकिन फ्यूचर में कभी लगाऊँगी ना तो ऐसे वाला लाइट तो बिल्कुल नहीं लगाऊँगी। देख सकते हो मैं आप साफ़ करते करते ये वाला निकल गया। इसको लगाना तो काफ़ी आसान है, आप बस उधर आपको फंसाना ही है, उसको एक हुक दिया हुआ है और होल भी है, उस फंसाना है। लेकिन जैसे मैं बोल रही हूँ ना इसको बहुत डेलिकेट चीज़ है, क्लीन करना तो बहुत मुश्किल होता है, इसको आपको बहुत ही ध्यान से ही क्लीन करना होता है। लेकिन आपके जो ये हैक शेयर की हूँ ना इसमें से बहुत इसके से ये क्लीन हो जाएगा, आपको इतना हज़ारों वाला पैसा आपका बच जाएगा। बस आपको थोड़ा सा पेशेंस और थोड़ा सा मेहनत की ही ज़रूरत है और कुछ नहीं है। I hope मेरी जो है ये जो आइडिया शेयर की हूँ आप सभी के लिए काफ़ी यूज़फुल हुआ होगा। और ये क्लीनर से ना आप फैन वगैरह साफ़ कर सकते हो, स्विच बोर्ड साफ़ कर सकते हो, जैसे मैं बोली अभी कैबिनेट वगैरह भी स्टिकी होता है वो भी साफ़ कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें ना ये किचन क्लीनर से साफ़ हो जाता है, सिर्फ किचन नहीं बाकी सारी चीज़ें भी साफ़ हो जाता है। तो आई होप फ्रेंड मेरा जो आज का ये जो आइडिया और हैक्स जो शेयर की हूँ पसंद आया होगा और हेल्पफुल हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाले video पे, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।